हेलो फ्रेंड्स, mission MPPSC में आपका स्वागत है।
आज की वीडियो में हम europe mahadeep के बारे में देखेंगे। यह क्षेत्रफल की दृष्टि से छठवां सबसे बड़ा महाद्वीप है तथा europe mahadeep में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है रसिया, दूसरा सबसे बड़ा देश है यूक्रेन और तीसरे नंबर पर है फ्रांस। तथा जनसंख्या की दृष्टि से पहले नंबर पर रूस है, दूसरे नंबर पर फ्रांस तथा तीसरे नंबर पर U.K यूनाइटेड किंगडम है। रूस की राजधानी ये है मास्को। मास्को मस्कवा नदी के तट पर स्थित है। सेकंड हम देखते हैं फ्रांस की राजधानी पेरिस सीन नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट हम देखते हैं U.K की राजधानी लंदन टेम्स नदी के तट पर स्थित है। आगे हम देखते हैं कि ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन तथा U.K में कौन कौन से प्रांत शामिल किए जाते हैं। इसके लिए हम इतने भाग को निकाल के अलग से देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ब्रिटेन। ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड को शामिल किया जाता है। ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स तथा स्कॉटलैंड को शामिल किया जाता है तथा U.K के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड तथा उत्तरी आयरलैंड को शामिल किया जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड को शामिल किया जाता है, ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स तथा स्कॉटलैंड को शामिल किया जाता है तथा U.K के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड तथा उत्तरी आयरलैंड को शामिल किया जाता है। आगे हम देखते हैं स्कैंडिनेवियन प्रदेश या स्कैंडिनेवियन देश। स्कैंडिनेवियन देश के अंतर्गत आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन तथा डेनमार्क को शामिल किया जाता है। ध्यातव्य है कि जियोग्राफिकली नॉर्थ अमेरिका के पास ग्रीनलैंड है जो कि डेनमार्क का ही भाग है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्कैंडिनेवियन देश के अंतर्गत आइसलैंड, डेनमार्क, स्वीडन तथा नॉर्वे को शामिल किया जाता है। आगे हम देखते हैं बाल्टिक देश। बाल्टिक देश के अंतर्गत कौन कौन से देशों को शामिल किया जाता है? तो बाल्टिक देशों के अंतर्गत लिथुआनिया, लाटविया तथा एस्टोनिया को शामिल किया जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, लाटविया, एस्टोनिया तथा लिथुआनिया, इन तीनों देशों को सम्मिलित रूप से बाल्टिक देश कहा जाता है। आगे हम देखते हैं कि europe mahadeep से तीनों प्रमुख रेखाएं नहीं गुजरती, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा तथा मकर रेखा। जबकि हमने अफ्रीका महाद्वीप की वीडियो में देखा था, अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएं गुजरती हैं, कर्क रेखा, मकर रेखा तथा भूमध्य रेखा। आगे हम देखते हैं कि जर्मनी पवन ऊर्जा का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है। इसलिए एग्जाम में हमसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पवन चक्कियों का देश किसे कहा जाता है। चूंकि जर्मनी पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, इसलिए हमारा फोकस जर्मनी पे रहेगा, परंतु इसका सही आंसर है नीदरलैंड या हॉलैंड। नीदरलैंड या हॉलैंड को पवन चक्कियों का देश कहा जाता है। आगे हम देखते हैं नॉर्वे को मध्यरात्रि का देश कहा जाता है तथा फिनलैंड को झीलों का प्रदेश कहा जाता है। अभी कुछ समय पहले ही सना मारिन फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी, जो कि विश्व में सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं। आगे हम देखते हैं यूरोप महाद्वीप को द्वीपों का द्वीप कहा जाता है क्योंकि इस महाद्वीप पर अनेक द्वीप हैं जो विभिन्न जल संधियों के द्वारा पृथक हुए हैं। चलिए इन विभिन्न जल संधियों को देखते हैं। इन जल संधियों में सबसे पहले हम जिब्राल्टर जल संधि को देखते हैं। जिब्राल्टर जल संधि या strait ऑफ जिब्राल्टर यूरोप के स्पेन तथा अफ्रीका महाद्वीप के मोरक्को को अलग करती है। जिब्राल्टर जल संधि को भूमध्य सागर की कुंजी भी कहा जाता है। यह जल संधि भूमध्य सागर तथा अटलांटिक महासागर के जल को जोड़ती है। आगे हम देखते हैं कीर्च जल संधि। कीर्च जल संधि काला सागर तथा एजोव सागर को जोड़ती है तथा यह क्रीमिया को यूक्रेन से अलग करती है। आगे हम देखते हैं बास्पोरस जल संधि। बास्पोरस जल संधि काला सागर तथा मरमरा सागर को जोड़ती है तथा यह एक अंतर महाद्वीपीय जल संधि है क्योंकि यह एशिया को यूरोप से अलग करती है तथा इस जल संधि पर बास्पोरस ब्रिज है जो कि एक अंतर महाद्वीपीय ब्रिज है। आगे हम देखते हैं डानिलीज जल संधि। डानिलीज जल संधि मरमरा सागर तथा एजियन सागर के जल को जोड़ती है तथा यह तुर्की के इस्तानबुल जो कि यूरोप महाद्वीप में है तथा तुर्की जो कि एशिया महाद्वीप में है को अलग करती है। आगे हम देखते हैं मेरसिना जल संधि। आगे हम देखते हैं मेरसिना जल संधि। मेरसिना जल संधि टेहेरियन सागर तथा आयोनियन सागर को जोड़ती है तथा यह सिसिली द्वीप तथा इटली को अलग करती है। आगे हम देखते हैं डोवर जल संधि। डोवर जल संधि उत्तरी सागर तथा इंग्लिश चैनल को जोड़ती है। आगे हम देखते हैं बोनीफेसियो जल संधि जो कि टेहेरियन सागर तथा भूमध्य सागर के जल को जोड़ती है तथा फ्रांस के कोर्सिका द्वीप तथा इटली के सार्डिनिया द्वीप को अलग करती है। आगे हम देखते हैं ओंटेटो जल संधि। ओंटेटो जल संधि आयोनियन सागर तथा एड्रियाटिक सागर को जोड़ती है तथा इटली और अल्बेनिया को अलग करती है। और आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम यूरोप महाद्वीप के पठार, नदियाँ आदि डिस्कस करेंगे।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।